एक बार एक किसान ने अपने पड़ोसी को बहुत बुरा भला कह दिया, लेकिन बाद में उसे अपनी गलती का एहसास हुआ तो वो पश्चाताप के लिए एक संत के पास गया। उसने जाकर संत से अपने शब्द वापस लेने का उपाय पूछा ताकि उसके मन का बोझ कुछ कम हो सके। संत ने किसान से कहा, एक काम करो, तुम जाकर कहीं से खूब सारे पंख इकट्ठा कर लो और उसके बाद उन पंखों को शहर के बीचों बीच बिखेर दो। किसान ने ऐसा ही किया और फिर संत के पास पहुंचा गया। तो संत ने उस किसान से कहा, क्या तुम ऐसा कर सकते हो कि जाकर उन पंखों को पुनः समेट के ले आ सको? इस पर किसान वापस गया तो देखता है कि हवा के कारण सारे पंख उड़ गए हैं और कुछ जो बचे हैं वो समेटे नहीं जा सकते। किसान खाली हाथ संत के पास पहुंचा तो संत ने उसे समझाया कि ठीक ऐसा ही तुम्हारे शब्दों के साथ होता है। तुम बड़ी आसानी से किसी को कुछ भी बिना सोचे समझे कह सकते हो, लेकिन एक बार कह देने के बाद वो शब्द वापस नहीं लिए जा सकते। ठीक ऐसे ही जैसे एक बार बिखेर देने के बाद पंखों को वापस नहीं समेटा जा सकता। तुम चाह कर भी उन शब्दों को वापस नहीं ले सकते, इसलिए आज के बाद कभी भी किसी से कुछ कहने से पहले विचार कर बोलना।